Hello guys, my name is Priyam and welcome back on Tech Bro. तो गाइस आज हम वॉच के बारे में बात करेंगे। फ़ोन्स वगैरह की video मैं बनाता रहता हूँ, तो सोचा आज एक वॉच की video भी हो जाए, क्योंकि एक दो वॉच हैं वो मेरे को अच्छी लगी, बट उसके comparison में कई लोग कंफ्यूज रहते हैं, उनको पिक करने में प्रॉब्लम हो जाती है कि कौन सी वॉच पिक करनी चाहिए। तो नॉइज़ एक बहुत बड़ा brand है वॉच का और बहुत ही अच्छा brand है, इसकी वॉच बहुत अच्छी आती है। तो लेटेस्ट उसकी वॉच आई है Noise Fit Endure, आपने देखी भी होगी। और एक पहले वॉच आई थी नॉइज़ Noise Fit Evolve, तो उस इन दोनों का comparison करते हुए और इनके स्पेसिफिकेशंस बताते हुए एंड में निकालेंगे इनका एक conclusion. अब देखते हैं, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इन वॉच के डिस्प्ले के बारे में। तो जो Noise Fit Evolve में आपको फुल ब्राइट एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती थी with five watch faces, but जो अब Noise Fit Endure watch आई है इसमें आपको फुल कलर डिस्प्ले देखने को मिलती है, जिसमें सौ से भी ज़्यादा वॉच फेसेस हैं, क्लाउड बेस्ड वॉच फेसेस हैं। तो ये customisable watch customisable watch faces हैं, इसमें आप उनको कस्टमाइज भी कर सकते हो। और इसकी डिस्प्ले मुझे ज़्यादा बेटर लगी और टच स्क्रीन भी डिस्प्ले भी है, तो सबसे ज़्यादा अच्छी मुझे डिस्प्ले Noise Fit Endure जो लेटेस्ट वॉच है इसी की लगी। और इसी के साथ हम नेक्स्ट बात करते हैं मल्टी स्पोर्ट मोड की। तो दोनों ही वॉचेस में नाइन स्पोर्ट मोड मिल जाता है। आ, मतलब कि आ, ये आपकी walking, indoor walking, outdoor running, indoor running और आउटडोर साइकिलिंग, इंडोर साइकिलिंग, आप कहीं पर माउंटेनियरिंग कर रहे हो या फिर आप स्विमिंग कर रहे हो, योगा कर रहे हो, ये सब आपका ट्रैक करके रखती है। मतलब ये इसमें नाइन स्पोर्ट मोड लगा हुआ है, ये सब आपका ये अच्छे से ट्रैक कर लेते हैं। और अगर स्वेट प्रूफ की बात करी जाए तो दोनों ही वॉचेस बहुत ही ज़्यादा वाटर प्रूफ हैं। अगर एक से डेढ़ मीटर पानी की गहराई में आप डुबो देते हो तो इन वॉच को कुछ नहीं होता, क्योंकि ये वॉचेस जो हैं वाटर प्रूफ हैं with I P sixty eight rating. और नेक्स्ट हम बात करें बैटरी की, तो Noise Fit Evolve watch है उसमें आपको वन एटी एम एच की बैटरी मिलती है और उसको एक बार आप फुल चार्ज कर लेते हो तो दो दिन दो तीन दिन तक चल जाती है। और अगर आप यूज़ नहीं करते, फुल चार्ज करके रख देते हो तो दस दिन तक चल जाती है, स्टैंड बाय टाइम है उसका टेन डेज का। बट अगर Noise Fit Endure watch को एक बार आप चार्ज कर लो, फोर सिक्सटी एम एच की बैटरी है वो कम से कम बीस दिन आपकी चलेगी। और अगर चार्ज करके फुल चार्ज करके छोड़ देते हो तो तब भी थर्टी डेज का उसका स्टैंड बाय टाइम है। तो यहाँ पर एंड्योर वॉच की बैटरी तो लाजवाब है, तीन चार गुना ज़्यादा ही है Noise Fit Evolve की बैटरी से। आ, उसमें वन एटी एम एच है, इसमें फोर सिक्सटी एम एच है, तो आ, इसकी बैटरी बहुत ही ज़्यादा सॉलिड है। और Noise Fit Endure watch में मैग्नेटिक चार्जिंग डॉक मिल जाता है, जो कि Noise Fit Evolve watch में एक सिंपल चार्जिंग डॉक है। और अगर नोटिफिकेशन की बात करें तो दोनों ही फ़ोन में फुल स्मार्ट नोटिफिकेशन, यानी कॉल अलर्ट, कोई मैसेज है, कोई व्हाट्सएप मैसेज है तो वॉच के ऊपर ही लिखा हुआ आ जाएगा। तो दोनों ही फ़ोन में बहुत ही अच्छे ऑप्शंस हैं। बट एंड्योर जो वॉच है उसमें आपको एक कैमरा कंट्रोल का ऑप्शन भी मिल जाता है। और अगर हम ऐप सपोर्ट की बात करें तो आपको Noise Fit Evolve watch के लिए Noise Fit Peak app अपने फ़ोन में डाउनलोड करनी होगी, फिर उससे आप पेयर करके बहुत सारे फीचर्स का फ़ायदा उठा सकते हो।
कॉल्स, मैसेजेस, ये सब हेल्थ ट्रैकिंग सब हो सकता है अगर आप उस ऐप को डाउनलोड करके और उससे अपनी वॉच को पेयर कर लेते हो। और एंड्योर वॉच के लिए आपको Da Fit ऐप, दोबारा बता देता हूँ, Da Fit ऐप ये डाउनलोड करनी पड़ेगी अपने फ़ोन में और फिर उससे आप, आपको अपनी वॉच को, एंड्योर वॉच को कंपेयर, पेयर करना है। देन आप बहुत सारे फीचर्स का फ़ायदा उठा सकते हो। तो गाइज ये जो दोनों ऐप मैंने आपको बताई, Noise Fit Peak ऐप और Da Fit ऐप, इन दोनों ऐप का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया है। और गाइज अगर हम इन दोनों वॉचेस के वेट की बात करें तो मैं यही कहूँगा कि दोनों वॉच का वेट लाइट वेट ही है। ऐसा नहीं है कि आ, कोई भी वॉच आपने ले ली, पहनी, उसको आपको हाथ में पेन फील हुआ, ऐसा कुछ नहीं होगा। दोनों ही वॉच जो है बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट है और इनकी जो स्ट्रैप्स हैं उनको आप स्वैप भी कर सकते हो, आ, किसी में कोई और सी लगा दी ऐसा भी कर सकते हो। और बहुत ही अच्छी वॉच है ये। और अब इम्पोर्टेंट आपको बात मैं बता दूं गाइज, अगर आप वॉच पहनते हो तो ये आपकी 24/7 आपकी हार्ट रेट काउंट करके रखती है और आपने कितनी नींद ली, आप कितनी देर सोए, आप कब सोए, किस टाइम उठे, ये सब ये ट्रैक कर लेती है। और आपने कितने स्टेप चले एक दिन में, तो डेली फिटनेस लेवल भी मेंटेन होता है। यानी कि इन वॉच से आप जो है हेल्दी भी रहते हो। कोई आपको जिम वगैरह नहीं करने को बोला, बट आपका डेली फिटनेस लेवल ये नाप के रखती है और इससे आपके हार्ट रेट, आपके स्टेप और आपकी स्लीप ये सब ट्रैक हो जाती है। दोनों वॉच में ये ऑप्शन है, बहुत ही अच्छे वाला ऑप्शन है। बट यहाँ पर Noise Fit Endure वॉच में आपको एक ब्रीथ मोड भी मिल जाता है, जिसमें आपको आपकी जो नर्व्स है वो काम हो जा काम रहती हैं, ये उस उसका काम करता है। तो गाइज ये जो मैंने आपको कंपैरिजन करके बताया है, अब यहाँ पर conclusion निकाल के बताता हूँ कि आ, कौन सी वॉच ज़्यादा बेटर है। वैसे आपने देख ही लिया होगा जो Noise Fit Endure वॉच है वो लेटेस्ट है और, और जो Noise Fit Evolve वॉच का कोई भी ऐसा फीचर नहीं है जो Noise Fit Endure में हो, बल्कि एक दो feature Noise Fit Endure watch में ज़्यादा ही हैं। जैसे कि आपने बैटरी देख ली होगी फोर सिक्सटी एम एच की है, डिस्प्ले भी आपने देख ली और यहाँ पर ब्रीथ मोड भी मिल जाता है एक एक्स्ट्रा, तो कुछ फीचर्स ज़्यादा ही हैं यहाँ पर। तो फीचर लोडेड वॉच है ये जो Noise Fit Noise Fit Endure watch है। बट यहाँ पर conclusion करने के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और स्ट्रॉन्ग पॉइंट बता दो, उससे आपको खुद ही क्लियर हो जाएगा कि कौन सी वॉच सबसे ज़्यादा बेटर है आपके लिए। अब प्राइस की बात कर देता हूँ। प्राइस यहाँ पर अगर आप Noise Fit Evolve watch purchase करते हो तो 5499 की आपको पड़ेगी। बट इसी के साथ अगर आप एंड्योर वॉच परचेज करते हो तो वो सिर्फ और सिर्फ 3999 में पड़ेगी। पंद्रह सौ रुपये का फर्क है, पंद्रह सौ रुपये कम में आपको फीचर लोडेड वॉच मिल रही है। तो कुल मिला के यही पता लगता है कि Noise Fit Endure watch feature loaded, latest और सबसे ज़्यादा बेटर और स्ट्रॉन्ग वॉच है। तो मेरे हिसाब से Noise Fit Endure वॉच ही सबसे ज़्यादा बेटर। तो गाइज मैंने डीप और ऑनेस्ट कंपैरिजन करते हुए बता दिया कि कौन सी वॉच ज़्यादा बेटर है, बट अब आपकी बारी है, आपने नीचे कमेंट करना है और अपना पॉइंट ऑफ व्यू लिखना है कि आपको कौन सी वॉच ज़्यादा बेटर लग रही है और क्या Noise Fit Evolve वॉच का कोई ऐसा पॉइंट है ऐसा कोई फीचर है जो Noise Fit Noise Fit Endure watch में ना हो, और आपको कौन सी वो ज़्यादा अच्छी लगती है और इनके प्राइस आपको सही लगे या नहीं, जो भी आपका पॉइंट ऑफ व्यू बस आपने नीचे कमेंट कर देना है। बस इस video को करते हैं यहीं पर दी एंड, और मेरी video को कर देना आपने लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, और जल्दी मिलेंगे अगली video में। Thanks for watching tech.